नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं आप किस तरह से कॉलम का विड्थ को सेट कर सकते हैं और किस तरह से आप रो की हाइट को सेट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। सो आप देख सकते हैं सिस्टम की स्क्रीन पे एक छोटा सा डेटा बनाया है मैंने। अब आपको लग रहा है कि यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट ग्रुप है, इसमें से आपको स्पेसिफिक यहाँ पे सिर्फ तीन प्रोडक्ट का जो रो है उसकी हाइट को इंक्रीज करना है। तो हम मैनुअल इस तरह से करते हैं और इसको पकड़ के इस तरह से खींचते हैं और इसको पकड़ के इस तरह से खींचते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे कुछ अलग-अलग आ रहा है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा हो गया, यहाँ पे कुछ कम हो गया और यहाँ पे और भी कम है। और यदि आप ये पता लगाना चाहते हैं कि यहाँ पे कितना नम, मतलब कितना नंबर ऑफ ये हुआ है सेल का हाइट, इसमें कितना इसमें कितना, तो देखिए सिंपली यहाँ पे सपोज मैं कर्सर को रखता हूँ, मैं जाता हूँ होम टैब से फॉर्मेट पर। फॉर्मेट पे जाने के बाद ये जो Row Height लिखा है इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो आप देखिए इस सेल यानी कि पूरी रो का जो हाइट है वो है छियालीस। इसको मैं हटाता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ, अगेन मैं यहाँ, यहाँ पे जाता हूँ, फिर Row Height पे क्लिक करता हूँ, देखिए इसका चालीस है। तो इस तरह से देखिए कम जाता होता डेटा में। इसका सिंपली एक बहुत ही शानदार तरीका है। मैं थोड़ी देर के लिए कंट्रोल जेड कर देता हूँ। सपोज आपको तीन प्रोडक्ट का एक साथ में यहाँ पे हाइट बढ़ाना है रो का, तीनों को आप सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे किसी भी रो के इसको पकड़ के हल्का सा ऐसे ड्रैग कर दीजिएगा, तो ऑटोमेटिकली आप देख पाएंगे यहाँ पे तीनों जो रो है उसका हाइट एक साथ इक्वल यानी कि बराबर यहाँ पे सेट होगा। मैं थोड़ी देर के लिए इसको अगेन कंट्रोल जेड करता हूँ। आप चाहते हैं कि पूरे डेटा का यहाँ पे रो का हाइट सेम हो जाए, तो देखिए एक तो तरीका है कि आप यहाँ पे इंटायर शीट को सिलेक्ट करेंगे, वो किसी भी इस से, अ, रो को पकड़ के इसे खींच देंगे, तो आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे डेटा पूरा का पूरा एक फॉर्मेट में आ गया। लेकिन यहाँ पे एक इश्यू है, इश्यू ये है कि ये जो ब्लैंक है ये इसका भी हाइट ऑटोमेटिकली बढ़ चुका है। अब हमें ये नहीं चाहिए, तो अगेन मैं कंट्रोल जेड करता हूँ। यदि आपको ये नहीं चाहिए तो सिंपली सिर्फ इंटायर डेटा का आप सिलेक्शन कीजिएगा इस तरह से माउस से सिलेक्ट करने के बाद, या फिर आप सिंपली कंट्रोल ए भी यहाँ पे प्रेस कर सकते हैं। ठीक है, ये कंट्रोल ए मैंने प्रेस कर दिया। अब सिंपली आप यहाँ पे जाइएगा फॉर्मेट पे, फॉर्मेट पे जाने के बाद यहाँ पे Row Height पे जाइएगा। आप सिंपली यहाँ पे देखिए ये कुछ इस तरह से यहाँ पे Row Height लिखा है एटीन, इसको आप कर दीजिएगा। सपोज आप थर्टी करना चाहते हैं तो थर्टी कीजिएगा और सिंपली ओके कर दीजिएगा। तो सिर्फ स्पेसिफिक डेटा जो आपने सेलेक्ट किया था उसी का हाइट यहाँ पे इंक्रीज हुआ है फ्रेंड्स। यदि मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो आप देखिए हमारी जो ब्लैंक सेल है ये देख सकते हैं, ये ऑटोमेटिकली जो पहले था वही है। यदि आप चेक करना चाहते हैं तो सिंपली अगेन फॉर्मेट सेल पे जाके यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, देखिए वो है। तो इस तरह से आप यहाँ पर रो का जो हाइट है वो सेट कर सकते हैं। यदि अगेन मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ। सेम इसी तरह से यदि आपको कॉलम का विड्थ को सेट करना है तो देखिए मैं चाहता हूँ कि इस पूरे डेटा को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ सबसे पहले। इसके बाद किसी भी कॉलम को मैं पकड़ के इस तरह से, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट नेम है, प्रोडक्ट जो लिखा है वो थोड़ा छोटा आ रहा है, तो इसको मैं सेट करके यहाँ क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए प्रोडक्ट का जो सेल है ये तो सेट हो चुका है, बट यहाँ पे जो हेडिंग लिखी है कुछ जगह पे यानी कि लंबे लंबी लिखी है, तो इसको सही नहीं हो पा रही। तो इसको सही करने के लिए सिंपली आप अगेन डेटा का सिलेक्शन कीजिएगा, इस पर आप सिंपली डबल क्लिक कीजिएगा तो वापस से डेटा हमारा सही हो जाएगा। अब आपको लग रहा है कि पूरे ही कॉलम का जो विड्थ है वो सेट करना है, तो सपोज आप चाहते हैं कि ये जो है फर्स्ट वाला, तो इस तरह से आप थोड़ा सा इसको ड्रैग कीजिएगा और छोड़िएगा, तो देखिए पूरा एक साथ सेट हो जाएगा। अब आपको लग रहा है कि नहीं स्पेसिफिक सिर्फ डेटा का ही चेंज हो, तो यहाँ पे अगेन आप कहीं भी क्लिक कीजिएगा, कंट्रोल ए कीजिएगा, वापस से फॉर्मेट सेल पे जाइएगा, तो यहाँ से आप चाहे तो कॉलम का जो विड्थ है यहाँ से बिल्कुल सेट कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद देखिए अभी 15 है, मैं 15 को कर देता हूँ 30 और मैं कर देता हूँ ओके। तो आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे हर एक कॉलम का विड्थ जो है वो 30 हो चुका है फ्रेंड्स। सो, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.